बड़ी खबर, बेहत दर्दनाख खबर, स्वास्त सेवाओं की पोल खोलती ये तस्वीरे जब राज़ानी का ये हाल है तो बाकी जगा क्या होता होगा सरकार अपने ही कामों में व्यस्त रहती है ग्रामीन परिशान होते हैं, जुगार का पुल बना लिया है बेराशिया में एक महिला को दर्द हुआ, डिलीवरी के लिए महिला को ले जाना पड़ा तो महिला को खाट पर लिटा कर ग्रामीन अपने कंदों पर खाट लथा कर ले जाते नज़रा रहे हैं नजीराबाद से 5 किलोमीटर दूर मीनाफुर में पुल या टूटने से ग्रामीड बेहत परेशान है अफसोस है कि 77 सारों की सरकारों में जो पुल नहीं बन पाया वो ग्रामीडों ने परेशान होने पर 20 मिनिट में बना लिया इस जुगार के पुल से एक महिला एक जान को जन्म देने जा रही है लेकिन एक बच्चे को जन्म देने वाली महिला को सुरक्षित पहुचाने के लिए कई ग्रामीडों ने अपनी जान जो किम्बे डाल दी है आप तस्वीरों में देख सकते हैं महिला को डिलीवरी के लिए अस्पताल ले जाना है ग्रामीडों ने एक खाथ पर महिला को लिटाया बारिश से बचाने के लिए तरपाल से उस महिला को ढखा और अब इस जुगार के पुल को पार कर रहे हैं कुछ भी हाथ सा हो सकता था यह जुकार का पुल सरक सकता था पानी का बहार तेज हो सकता था कई ग्रामीनों की जान जोखिम में डली है शिवराजी जरध्यान से देखी आप के प्रदेश के ग्रामीन किस तरह से तकलीफे जेल रहे हैं किस तरह से परेशान हो रहे हैं और आप हैं कि प्रदेश को मजबूत पुल भी नहीं दे पा रहे हैं ग्रामीनों ने अपनी जान जोखे में डाल का चारफाई पार महिला को लिटाया है त्रपाल से ठक दिया है जिससे बारिश में वो भीगे ला और जुगार के पुल से इस पार से उस पार ले जाया जा रहा है यहां तक एंबुलेंस भी नहीं आ सकती स्वास मंत्री की क्या कहे प्रभु राम चोधरी का स्वास विवाग वैसे ही राम भरो से रहता है या पी ड़ी विवाग की बात की जाए या ने उस विवाग की जिसकी जिमेदारी है पुल बनाना या यू कहूं मुखिया ही अगर इस पर ध्यान दे देते तो शायद यहां एक मजबूत पुल होता और ग्रामिन सुरक्षित इस पार से उस पार जा सकते थे 577 711 rabindranath tagore university the pioneers in skill development with focus on creating industry ready professionals join india's premier skill-based university rabindranath tagore university आप देख रहे हैं दखल न्यूज